हरो दोस्तों मैं नाम है सिदार्चेना और यह जो वीडियो आपका सब्सक्राइब प्रोपोर्शन एक्जाम कलर्ट टूट्टी ओ यानि ट्रेणी ओफिसर और जेम जिस वन का अगर आप त्यारी कर रहे हैं उसके लिए कुछ पासिंग स्ट्राडिजी बनानी है कि हम किस तरी एकल वाँ नामत्त्राइब योशता ददत patron ये वेकलतत लेडियो में कि मसम्ति में करते हैं कि सबसे बड़ें सब्सक्राइब जात करने इस्का एक्जाम की त्यारी वात सिपेते हैं लेट करके supplements पर लेट करतके हैं कि एक सबसे बड़ा रीजन है नोटिफिकेशन का वेट मत करिए अगर आप सोचे कि नोटिफिकेशन आयागा उसे एक महीने अब त्यारी कर लें तब सबसे बड़ा गलती कर रहे हैं अगर को भी इंसाने सोच रहे हैं कि एक महीने का टाइम में पढ़के निकल सकते हैं कोई एक साल से त्यारी कर रहे है छह महीने से त्यारी कर रहा है उनकी त्यारी आपको मुकाबलेगा दो क्या होना चाहिए आपको performance हाई होना चाहिए तबि आ इंटर्व्यू इसके बाद अच्छी होनी चाहिए आपको इंटर्व्यू भी अच्छा होना चाहिए इंटर्व्यू आपको स्कोर करना होगा दोनों बाते हैं आपके बड़ हमें सबसे पहला क्या है रिटेन एक्जाम का नमबर सबस्जादा 60-65 नमबर इसका केले ही होता है अगर में रिटेन एक्जाम का वैल्यू करूं 65 मार्स अगर अखेले है तब सूचिए 65 मार्स से कितना वैली होता है अब इंटर्व्यू कभी होगा 20 मार्स जरूर होगा इसका ठीक है अगर इधरा मार्स है तो आपको सोचके चलना है कि भाई इसमें नमबर कम नहीं करें ठी प्रॉलम नमबर टू ठीक है अब प्रॉलम नमबर टू है मैं उसका आता हूँ एक चुछ समझ में आगे का आपको सुरू से पढ़ना यह दिमाग अदर डाली लिया बात सबसे बड़ा प्रॉलम नमबर टू क्या है एक सवाल है कि क्या पढ़े वाट कुस्टरी तो सबसे बड़ा चीज है कि सिलेबस यहां पर बहुत ही वाइड है ठीक है सिलेबस के बहुत वाइड है ठीक है और कोई भी बच्चा अगर यह सोचा है कि हम आरोहन पढ़के चले जाएंगे तो यह काम करेगा तो यह पहली बात खुझी अब गलस सोच रहे है और ओवन सेर्फ सफिशेंट नहीं है कि यह बिल्कुल सेर्फ सफिशेंट नहीं है मैं इसको नहीं मानता सेर्फ सफिशेंट आपको और भी पढ़ना पड़ेगा क्योंकि आप समझ सकते हैं कॉ कुछ नहीं होगा यहां अपल यहां आप के जा रहा इसको इसको सिर्फ परीवर कर रहें कर रहें एंबर से कुछ नहीं करोगा ऊपको अंडर्स्टैनिक करना और स्टैनंग नहीं करोगे तो तो कभी भी इंग्जाम इiałaं नहीं कर रहें बागी लोग पूरे तरीके से करें इसको solution किया है पूरा आपको detailed study करना होगा ठीक है? detailed study करना होगा problem number 3 मैं आप आए अब एक सवाल है कितना time हमें देना पड़ेगा पढ़ने के लिए एक genuine question है हम कब start करें पढ़ा ही के लिए problem number 3 when and what study time हमें चाहिए कि देखिए एक मेरे सीज़ा से सॉलूशन है कि आपको मोटा मोटी five to six months का टाइम चाहिए तो इसके five to six months का टाइम चाहिए क्योंकि मैं पहली बतारू कि syllabus जो है वह बहुत ही wide है बहुत बड़ा है इतना बड़ा syllabus किसी भी बैंक का नहीं है जतना बड़ा इस भी आईगा है ठीक है आपको five to six minutes time लेके चलना होगा जहां भी मानता हो कि चलो आप एक घंटा पढ़ाई करें वण आवर की study के साथ है ठीक है अगर आप ऑन आवर पढ़ रहें तो अब जितना समय बढ़ा दोगे दो घंटा तो समय घट जाएगे तीन घंटा और घट जाएगे चार घंटा और गट जाएगे बढ़ मेरा यह मानना है अगर आप यहां पे अगर अच्छे से पढ़ रह एक चीजी होके हो सकता है किसी के लिए 2 घंटा भी समय लागे जरूरी नहीं है इसलिए मैं 1-2 आपर लिखना जाता अच्छा है क्योंकि ऐसा की होता ना कि आपको सकते हैं गंटा बाकिको 2 घंटा लग रहा है अब एक सवाल हो रहे हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है वह है कि क्या स्ट्रेटिजी हमें रखना होगा है तो हम इसको तीन भाग में बाठते हैं स्ट्रेटिजी क्या होगा है तो सबसे पहला हो गया हमारा वीडियो कोर्स ठीक है यानि आप इसको तीन स्टेप में आप डिवाइड कर लिजी स्टेप वन जो हमारा वीडियो कोर्स है स्टेप टू है आरोहन का कुश्चन अंसर डिस्कसन वीडियो पीसरा मजाएगा स्टेप ट्री कुश्चन बैंक भी पढ़ते जाना आपको जरूरी है यह सारे सवाल प्रिवियस येर के रहते हैं ठीक है स्टेप फाइफ फॉर स्वरी आपको यहाँ पे मैंने मौक टेस्ट है ट्विंटी सेवन में मौक टेस्ट आपको करवाँगा इतना आप कर रहे हैं तो बहुत बहुत बढ़ी है फिरिफिकेशन है यह सारा जा स्टेज है ना यह विसको बोल सकते हैं प्यूरी फिकेशन का स्टेज है कि आप कैसे पढ़ाई कर रहे हैं पहरा होगे वीडियो कोर्स किया पूरा समझ में आगे स्टेप्ट बढ़ा चीज है को सब्सक्राइब कर लिया फिर मौक टेस्ट ले लिए तभी ब्रच चलेगा दूद का दूदर पानी का पानी इसलिए इतना चीज का अर्मनाय से समय लगेगा ऐसा नहीं सब्सक्राइब जटके बाप कर लिए अब आज आते हैं जो हमारा कोर्स कंटेंट होता है हमारा जो कोर्स होगा फ्योरली फॉर एस बी आई टियो या जेम जस्वन का होगा ठीक है इस सारी कोर्स आपको ऑनलाइन मोड पे है ठीक है यहां पे आपको यूजर नेम एंड पासवर्ड मिलता है ठीक है यूजर नेमें पासवर्ड मिलेगा ठीक है उसी के हल्प सा पढ़ाई कर पाएंगे यह लाइफ लॉंग वैलिड होता है जब तक कि आपका पेपर पिलियर नहीं हो जाने जब भी खिर देना आपको यह नहीं सुचना कोई वैलिटी का इसमें न एनिवेर एनिटाइम एनिवेर एनिटाइम एंड अनलिमिटेड आप पूल सकते जितनी मर्जी उतना पढ़ लो भाई कोई रोका नहीं है यह सबसे बड़ा इस इसका फाइदा हो जाता है ठीक है है ओक है हम बात करेंगे कोर्स कंटेंट के ऊपर कि हमारे बहुता लोग ऐसे हैं जो एक्जाम दिये समय को समझ चुके हैं कि मैं अगर वेट करूंगा इतना दिन तो मैं ही मरूंगा ठीक है मैं नहीं पढ़ रहा हूं जासा मतलब थोड़ी कि सारे लोग नहीं पढ़ रहे हैं ठीक है अब पहले सब पढ़ा ही करो कोर्स वीडियोज कि ठीक है जो कि 2019 प्लस 2020 प्लस 2021 तीन साल का आपको पढ़ना जरूरी है तिन साल का करन है कि ऐसा नहीं सुचे खाली 2021 से हो जहने सब चीश पढ़ो यहां से पुछ लेता हो यहां से पुछ लेता है सब जगा से पुछ लेता तिस्रा नोट्स हो जाएंगे आपको प्रिवियर का होता है पाचवा 27 मॉप टेस्ट अब मॉप टेस्ट ही बहुत है इतना कर लोगे तो क्या बोलों सब चीज होगे इसका प्राइस है 2000 रोगे अब 2000 पे करके इंडोल कर सकते हैं ठीक है अब जानकारी के लिए आप कोल कर सकते हैं कॉल नम्बर है four times nine six eight five one two seven दूसर नम्मर है 7827546946, आप वेबसाइट में जाके सिंप्ली ओनलाइन ओर प्लेस कर सकते हैं, प्लेस ओनलाइन ओर, जो हमारा वेबसाइट है, वो है www.jaibcaibstudymaterial.com फिर हमारा email id हो जायेगा, siddsinha123.gmail.com सारा information मेंने इसी वीडियो के दिसुट्पिल मॉक्स में टाल दिया, ठीक है, थैंक यू.